आंसर के प्रेपेर हो चुका है तो अभी हम देख लेते हैं फटा-फट से कि किसका क्या करेक्ट आंसर होगा आज के एक सेशन का और इसके बाद आप चाहोगे तो आज रात से या फिर जाकर के एप्लिकेशन के उपर आप चेक आउट कर लेना आपको सारे आंसर कीज मिल हैंगी चलो स्टार्ट करते हैं पैसेज़ेस का फरस्ट जो इसका अंसर है डाट इज स्क्राइश के पर ठीक है एक बार मैं पैं सेलेट कर लो और या मैं सेलेट कर दे रहा हूं आपको यह दिख जाएगा ठीक है इसके बाद इसमें पूछ रहा था कौन सा नहीं है तो साहर इसमें इडियोम फ्रेज का मीनिंग पूछ रहा था यानि की आउट कम नहीं निकलेगा इसका मतलब यह होता है कि कोई डिजल्ट नहीं निकलेगा ठीक है मैं यह चस्में की बात हुई थी यहां पर तो संग्लासेज पाइसपटिंग संग्लास इसका करेक्ट आंसर हो जाए देख सकते हूं 84 days वालग correct answer होगा उसके बाद man is powerless because of fury of nature जो की flood और जितने भी परशानियां होती है उस flood से वो बताया गया था इसका मुझे लगता है correct answer दाओ होगा अगर यहां पर theta होता तो फिर कहीं जाकर के think हो सकता था बट अभी के लिए दाओ होगा इसका correct answer as per me ठीक है चलो next page पर चलते हैं actually my annotator use कर रहा हूं आपको correct answers बताने के लिए Ireland फटा फटा फट मूब करेंगे क्योंकि इसमें आपका ज्यादरा time waste ना हो मात्मा गांधी ठीक है speech keep है तो इसमें option number D is the correct answer and after that trusting कितने generations की बात हुई है तो three generations की बात हुई है discipline in daily life का है तो correct answer is first one guarded by space list उसके बाद आपसे पूछ रहा था आरके नरायन के printer of sign के बारे में उसका correct answer होगा गल्फ के बारे में पूछ रहा है तो यार देखो गल्फ अप कच ऐसे कट जाएगा परशन गल्फ भी कट जाएगा गल्फ स्ट्रीम और बागी चीज़ें होंगी और हो सकता है इसमें कुछ error हो तो आप हमसे पूछ सकते हो बाद में यह फिर discussion कर सकते हैं कमेंट्स में exalted अब यहां पर परशन की बात हो रही है ठीक है जब power and glory की बात हो रही है प्रण सेशन करेंगे तो आप देखेंगे यू का यूज आएगा आइक यूज आएगा आइक चल करके सेंट्रल वाविल की बात होगी ठीक है तो सेंट्रल वाविल का भी सवाल है आगे चल करके याद रखना है आपको इस चीज को between a landlord and lady जो की अफरिका के context में बात होती है color के बारे में race के बारे में बात होती है पढ़ा है हमने और notes में आपने देखा ही है फाइब मिनिट्स पॉर्ट एकर्बिक का मीनिंग क्या होगा बैसिकली यहां पर आप से पूछ रहा है सिनॉनिंग तो ख्रेटिकल हो जाएगा उसके बाद एक्विटी हो जाएगा यह आपको मेरे जो questions थे question bank उसमें यह भी questions सारे questions लगवाग 80% से ज्यादा questions उसमें से match कर जाएगा kelt will be the right answer Joseph Willis के according यहां पर पूछ रहा है जो इस वाले particular question के अंदर तो यह हो जाएगा further articles को बैं करने की बात की गई थी and further articles on the subject how does William Shakespeare portray love in sonet 29, sonet 29 बहुत इंपॉर्टेंट था a pen a key of all the hardships directly उसके explanation से उठाया है 33 number question है तो यहां comparison की बात की गई थी ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं moving to page number four बाला सुब्रमानियम से related बुक से फिर से देखो central वावल का बात आ गया तो मेरे recording here caught will be the correct answer Robin उसके बाद यहां पूछ रहा आपको direct indirect speech का है तो simply option a उसके बाद आपसे पूछ रहा power and glory के context में तो ब्रिगिटा गिरिस करनाट के हायवद नम आपको पता है क्या रहता है पूरी की पूरी कहानी में मैं मैंन भी था होर सेट कितनी बार मैंने यह test series में भी करवाया हुआ है वहती basic सा सवाल था ठीक है उसके बाद the traveler poem की बात हो रही है तो traveler poem से यह particular इसका correct answer आपको देना है तो I guess थोरा डाउड था मुझे लेकिन या ट्यूरेट विल बी the correct answer according to me let's see a miss spelled work तो देखो landscape बिल्कुल सही है festival बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है बिलीफ गलत है B-E-L-I-E-F होता है B-E-L-E-I-F दे रखा है 41 नंबर की बात करेंगे less than three miles three miles से कम था AC box की बात करेंगे तो 50 AD around 50 AD जॉसेफ विली के related question था तो मेरे को जहां तर लग रहा है हलका समुझे इसमें doubts है बट speculum बीटे लेकर चल सकते है I guess यह नहीं होना चाहिए इसको लेकर क्या चल सकते है 44 नंबर जो सवाल है जॉसफ विली के origin of English language से पूछ रहा है आपसे correct answer क्या होगा इसका Latin हो जाएगा correct post positive adjective है आपसे पूछ रहा है इसमें कौन सा होगा the queen's regnant हो जाएगा उसके बाद Ranjit had written the story क्या करना है आपको active passive का देखना है change करना actually में right rewrite the sentence in active voice देख सकतो passive दे रखका इसको आपको active में कह रहा है कि फिर से rewrite करना है तो इसका correct answer हो जाएगा sona was writing a letter to her father 48 नंबर का question आपसे पूछ रहा है कि which tribe co-existed with the kelts तो anglos action 49th number question sarat his husband with implicit trust in his wife fidelity 50 number question का answer भी option number a होगा 51 दो the civilization की बात हो रही थी इसी इंजोड वाले किया तो आपने पढ़ा भी था तो freedom from pain 52 जोसेफ विली बुक origin of english language related तो अगर आपने exactly ये चीज़ मिस की होगी तो आपको दिक्कत हुआ होगा otherwise it can be directly answered as french 53 की ओपर बढ़ते हैं 53 पर आते हैं 53 का correct answer क्या होगा happy यानि क्या as a happy 54 फिफ्टी फॉर को corner the man in the house जिसमें वो मा के लिए concern होता है वो वाली आपने summary देखी होगी मैने बताया भी था कि important है आप पढ़ सकते हो उस topic को तो वहां से है तो वो जब जाता है meditation लाने वहां की instant होती है याद होगा आपको तो one trick one girl tricks him into swelling it all 55 नमबर जो सवाल है वो आपको पूछ रहा है कितने बच्चे थी ये तो बहुत basic सा सवाल था 8 बच्चे जो की translation था तो यह काफी अच्छा easy question पूछ रिया इसने 8 बीदे करेक्ट आंसर 56 का करेक्ट आंसर option number P हो जाएगा आपको चेक करना था किस line में error लग रहा है ठीक है 57 नमबर पर आते है School of Barbenia यह भी बहुत easy है मतलब यह basic जब हमने पढ़ाया था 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 theme and settings of the related to a teacher translation उन सब में यह चीज़े आगे थी relative clause identify the sentence with the relative clause तो the nobleman whom you met in my teacher is my teacher 59 नमबर का जो question है उसका correct answer a plan crafted ad hoc that is the neezer reaction 16 Dr. Faustus by Christopher Melrose how does Lucifer quail Faustus misgivings eventually ठीक है तो इसका correct answer क्या है by making the seven deadly sins Greece Carnard Highwardna जो play है उसके related questions आ गया तो एक ही question को लगबग 2-3 से पूछ लिया तो head will be the correct answer 62 का question का हो जाएगा with his blood आपको पता होगा Faustus में magic and यह चीजों की बात हुई है यहाँ पर इसका correct answer होगा whether his blood 63 number question में होगा part 3 correct proposition आप से पूछ रहा है 64 number में तो आप देखोगे तो इसमें correct proposition क्या होगा beside he said beside me ठीक है to किसी angle से नहीं also का भी कोई मतलब नहीं लग रहा है तो beside me ठीक है हाँ confusion हो सकता है next to me के अंदर और beside me के अंदर बट यह suitable besides me होना चाहिए 65 number question if R.K.N. तो basically आपको पता है pot की बात हुई थी जो की दासर बताता है कि उतने pot में यह मैंने वीडियो भी आपको बनाया था YouTube के ओपर available है तो आप check out कर सकते हो 66 cancer क्या हो जाएगा 2 fasting and fisting how many parts it comprises of 67 lead kindly light cat to able to take one step यहाट से क्या बात हो रही है और यह चीजों की बात इसमें की गई थी आपने पढ़ा होगा तो 68 patterns 69 number पर आते हैं तो Prospero is suddenly reminded to threat of his life चलो 70 okay yeah question number 70 फटा फट करेंगे और already मैं देख रहा हूँ वीडियो 10 minute के लगबग हो चुका है 71 आप मिला लो फिर PDF जाकर के आप मैं इसमें मार्क कर रहा हूँ आप जाकर के मिलाओ और PDF फिर जाकर के अक्सेस कर सकते हो आप के ओपर जिनका भी आप में count out को तो पता ही होगा Middle English उसके बाद Hillade Road in mere two days A.C.Bogg history language which is the Germanic tribe that conquered England back at the time Saxons यह सारी करा हुए है basics है 75th number का front consonants voluntary poverty मार्तमा गांदी की जो है उसमें किस की बात की गई है conflict with his professional tenants Balas Subramaniam के book से पूछा है यहां पर तो back consonants अब देखो एक ही जगह से उठा लिया काफी question देखो front back consonants Central vowel, mid vowel तो यह चीज़े एक ही जगह से उठा लिया उसने back wobble, front wobble तो यह मतलब उसने महनत नहीं करा है वह से एक जगह से उठा लिया है सवालों को Archana said I will have the work completed चीक है direct in direct का बहुत सा सवाल दे दिया एक साथ यही चीज़े हैं लाइक theta symbol तरही मैंने बताया था मेरे recording क्या हो think How active role does the ship master? अपने पढ़ा था नगरपालिका में भी इस टाइप का question आपको दिया गया था if I am not wrong चलिए 81 number question पर आ जाते है आपको यहाँ पूछ रहा है passive voice पर से active passive है तो a car will be presented by my father on my birthday 82 number question Mr. Benz Graham Green की जो basement room है वहाँ से सवाल है 83 number है अपने ब्लैंक से आपको अच्छे से देखना है faster more cost effectively 84 number रविदना टेगोर की जो रचना है cast away उसका सवाल था theoretical truth 84 number होगे 85 number पर आते है 85 number पर आते है correct for subject verb argument he and I are going to raunchi today I and he am going बिल्कुल गलत हो जाएगा जान दे तो elimination भी आप इसमें लगा सकते हो कई बार elimination वर्क कर जाता है H.G. Wales की बात करेंगी तो मिनो ब्डामबा और एक ही country in the blind का एक ही सवाल आया है 87 number सवाल जो है वह basic old man under the sea से भी 3-4 सवाल उठा लिया है code will be the correct answer ठीक है महज दतानी की final solution कब की थी तो approximately 90-40s ऐसे आप इसको correct कर सकते हो ठीक है धंगो की बात होती है इसमें swimming is good exercise 92 number question पर आते हैं तो be hanged till Now coming to the last page 93 number question Stupidious 94 number question Fulfill फिर direct indirect speech मतलब सिर्फ direct indirect के लों ने 6 सा question भर दी है ठीक है active passive मिला करके देखो तो 7 से 8 question यही दो topic के हो गया आपके Venice transitive verb पूछ रहा था उसके बाद आपसे पूछ रहा है pronounce from the third person plural possessive yeah so deus the hollow man deep S. Eliot की जो poem थी उसमें यह पूछ रहा है की what does the poet mean क्या कहना चाहरा था that's twilight and kingdom से the metamorphic underworld inhabited by the dead that is empty defeated people इसके बाद की जो सवाल है तो इसमें आपको arrange करना था ठीक है QSRP more suitable आप देखोगे अगर पढ़ोगे तो the thieves escaped with the convenience of the guards ठीक है QSRP and the last question but not the least pen has was given to me by Mahmood so yeah this was the complete answers for all the hundred questions of paper to English I hope you have understood it और आप जाकर के check out कर सकते हो आप के उपर description में लिंक है comments में लिंक है जाओगे आप वहां से आपको मिल जाएंगी चीज़े तो वहां से आप जाकर के access भी कर सकते हो इन चीजों को I hope everything is well and fine so yeah मिलते है नहीं वीडियो में thanks a lot for watching do subscribe if you have not subscribed yet और बांकी exams के लिए आपको PDF अविलेबल है ebooks अविलेबल है test series चैनल पर you can go and you can comment below कि आपको कैसा लगा आपको questions कैसे लगे and how much you are scoring see you again bye-bye